जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका शिक्षा कंपटीशन क्लासेस में। दोस्तों आज की इस वीडियो में डेली GK test series का छठवां भाग देखेंगे। दोस्तों आज के टेस्ट सीरीज में थोड़ा सा परिवर्तन किया गया है। परिवर्तन ये है कि अभी तक सभी क्वेश्चन आपके संविधान से बनते थे। 20 के 20 क्वेश्चन टेस्ट सीरीज के कहाँ से बनते थे? संविधान के। लेकिन आज से एकदम से कांस्टेबल लेवल का परफेक्ट डेली टेस्ट सीरीज बनाया गया है। सभी सब्जेक्ट यानी हिस्ट्री से भी क्वेश्चन है आपके, जियोग्राफी भूगोल से भी हैं और आपके संविधान से भी हैं और विविध से भी हैं और 2 से 3 क्वेश्चन आपके साइंस से भी हैं। एकदम से कांस्टेबल लेवल का आपका ये टेस्ट सीरीज बनाया गया है। तो आप अच्छे अच्छे से आप टेस्ट सीरीज दें और कमेंट में लास्ट में ज़रूर बताइएगा कि आपके 20 में से कितने सही हो रहे हैं। तो चलिए अब पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, भारत का उपराष्ट्रपति किसका पदेन सभापति होता है? प्रत्येक क्वेश्चन में मैं आपको 4 ऑप्शन दूंगा, आपके सामने हैं और 2 से 3 सेकंड आपको समय मिलेगा। बार बार मैं नहीं बताऊंगा आपको, जैसे ही क्वेश्चन मैं कंप्लीट करूंगा 2 से 3 सेकंड का समय मिलेगा, उसी टाइम आपको कमेंट में आंसर बता देना है। तो 4 ऑप्शन है आपके पास, पहला लोकसभा, दूसरा विधानसभा, तीसरा राज्यसभा और चौथा इसमें से कोई नहीं। बताएं पहले का क्या होगा? तो पहले का राइट हो जाएगा आपका राज्यसभा, ये ध्यान में रखना है। देश का जो उपराष्ट्रपति होगा वही आपका राज्यसभा का सभापति या फिर अध्यक्ष होगा। ध्यान में रखिएगा, उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है, ये आप अच्छे से जान लीजिए। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है, लेकिन जो देश का उपराष्ट्रपति होगा वही राज्यसभा का अध्यक्ष या फिर आपका सभापति कहलाएगा। ठीक है, जिस प्रकार से आप एक पीएम प्रधानमंत्री के बारे में क्वेश्चन पढ़ते हैं, योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होगा, थोड़ा सा सुन लें, जो चीज़ बेसिक बताता हूं उसको अच्छे से सुना करें। योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? पीएम प्रधानमंत्री। तो किस तरह से याद करेंगे, जो देश का प्रधानमंत्री होगा वही योजना आयोग का अध्यक्ष होगा वर्तमान में। ठीक है, जैसे इस समय कौन, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी योजना आयोग के अध्यक्ष हैं। चले अगला देख लेते हैं। दूसरा, लोकसभा में या लोकसभा की अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी हो सकती है? 4 ऑप्शन है आपके पास। पहला है आपका 543, दूसरा है 545, तीसरा है 547 और चौथा है आपका 552। बताएं दूसरे का क्या होगा? तो दूसरे का हो जाएगा आपका राइट डी 552। अधिकतम जो संख्या हो सकती है 552। और राज्यसभा में कितनी हो सकती है अधिकतम? तो 250। ये ध्यान में रखिएगा। एकदम से बेसिक से अच्छे से पढ़ लें संविधान तो सब क्वेश्चन इजीली बनने लगेंगे। चलें तीसरा देख लेते हैं।
भारत के स्वतंत्रता के बाद प्रथम आम चुनाव कब संपन्न कराए गए? या क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जा सकता है कि प्रथम आम चुनाव किस सन में हुआ? चार ऑप्शन है, 1974, 1948, 1952 और 1956। बताएं प्रथम आम चुनाव कब हुआ? तो तीसरे का राइट हो जाएगा आपका सी। प्रत्येक क्वेश्चन में दो से तीन सेकंड का मैं समय दे देता हूं, बार बार बोलता नहीं हूं, तो आप उसी टाइम कमेंट बॉक्स में आंसर दे दिया करें। उन्नीस सौ बावन। देखें संविधान का जब पिछली बार लॉकडाउन हुआ था तो लगभग हम तीस बत्तीस क्वेश्चन, तीस बत्तीस क्लास हमने पढ़ाया था, ये ध्यान रखिएगा। तो आप वीडियो के नीचे जाएंगे तो संविधान के नाम से एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी, और जो ये डेली GK test series चल रहा है तो जैसे ही आप वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे तो आपका डेली GK test series जो 2021 के नाम से एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी, तो आप पिछला टेस्ट सीरीज वहां से देख भी सकते हैं। ठीक है, अगर आपको संविधान बेसिक से पढ़ना है तो आप वीडियो के नीचे जाएं, संविधान के नाम से जो प्लेलिस्ट मिलेगा ओपन करेंगे, क्रम बाय क्रम लगभग हम 30 से 32 क्लास में संविधान उसमें पढ़ाया। चलें चौथा देख लेता हूँ। सबसे कम उम्र में प्रधानमंत्री पद पर आसीन होने वाले व्यक्ति का नाम बताइए। या तो क्वेश्चन ऐसा भी शॉर्टकट में पूछ सकता है, सबसे कम उम्र या एज में भारत का प्रधानमंत्री कौन बना था? चार ऑप्शन है, बताएं। पहला है आपके पास राजीव गांधी, दूसरा मोरारजी देसाई, तीसरा आपका लाल बहादुर और चौथा इंदिरा गांधी। बताएं तो चौथे का हो जाएगा राइट रा, राइट आपका ए, राजीव गांधी। सबसे कम एज में, थोड़ा सा बेसिक सुन ले, राजीव गांधी, और सबसे अधिक एज में तो मोरारजी देसाई। ठीक है, और इंदिरा गांधी के बारे में आपको पता ही होगा कि भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री हैं, और लाल बहादुर शास्त्री भारत के दूसरे प्रधानमंत्री हैं। चलें अगला ध्यान रखिएगा, टेस्ट सीरीज में हम पहले ही बता दें थोड़ा सा परिवर्तन है। आज आपको सभी सब्जेक्ट से क्वेश्चन मिलेंगे और जो आर्मी, पुलिस और एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए एकदम परफेक्ट लेवल का ये पीडीएफ बनाया गया है और आपको टेस्ट देना है और लास्ट में ज़रूर बताइए कि आपके कितने सही हो रहे हैं। पांचवा, विश्व की सर्वाधिक लवणीय झील है। विश्व की झील से क्वेश्चन है, विश्व की सर्वाधिक लवणीय झील है कौन सा? ऑप्शन है आपका कैस्पियन सागर, अरब सागर, वान झील, मृत सागर। बताएं तीसरे का राइट कौन सा होगा, सॉरी पांचवें का राइट कौन सा होगा बताएं। तो हो जाएगा आपका कौन सा? वान झील, सबसे ज़्यादा लवणीय झील वान झील। कैस्पियन सागर कैसी है? विश्व की सबसे बड़ी झील है, ठीक है, और विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की भी झील है। तो अगर यह क्वेश्चन पूछता है कि विश्व की सबसे बड़ी झील, खारा मीठा उसमें नहीं लगाना, नहीं लगाता है, तो आपको कैस्पियन सागर ही लगा बताना है। और अगर ये पूछता है विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है, तब से, तब भी आपको कैस्पियन सागर ही बताना है। चलिए अगला देख लेते हैं।
स्थल मंडल के कुल क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत भाग पर पर्वतों का विस्तार पाया गया है, या फिर आप कह सकते हैं वन का विस्तार पाया गया है। ठीक है, यहाँ क्या लिख सकता है, वन। स्थल मंडल के कुल कितने कितने क्षेत्रफल में आपका बताना है कि कितने परसेंट में वन या पर्वत पाया जाता है। 26 परसेंट, दूसरा है आपका 30 परसेंट, तीसरा ऑप्शन आपका 33 परसेंट और चौथा है आपका 41 परसेंट। बताएं तो छठवें का राइट आपका हो जाएगा ए, 26 परसेंट। छब्बीस परसेंट में वर्तमान में वन पाए जाते हैं या पर्वत पाए जाते हैं। ध्यान रखिएगा, प्रकृति संतुलन के हिसाब से कितने परसेंट जरूरी हैं, 33 परसेंट, लेकिन वर्तमान में कितना है, 26 परसेंट। ये थोड़ा सा डाटा कुछ पुराना हो गया है, अभी जब नया आप इसका गणना होगा तो कहीं ये डाटा आपका 21 से 22 परसेंट के बीच ना आ जाए। ठीक है, लेकिन अभी अगर एग्जाम आप देते हैं तो आपको क्या बताना है, 26 परसेंट। और प्रकृति के संतुलन के हिसाब से कितने परसेंट जरूरी है, तो 33 परसेंट। और सर्वाधिक वन कहाँ पाए जाते हैं आपके मध्य प्रदेश में। अभी जो पिछला डाटा है उसके हिसाब से 33 परसेंट मध्य प्रदेश में थे, लेकिन वर्तमान के हिसाब से लगभग 27-28 परसेंट हो गए हैं। लेकिन अगर मध्य प्रदेश में पूछेगा तो अभी आपको 33 ही बताना है, और अगर पूरे भारत में पूछेगा तो 26। चलें अगला, स्थल मंडल के कुल क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत भूभाग पर मैदान का विस्तार पाया जाता है। ठीक है, अभी वन की बात हुई थी, अब पूछ रहा है कितने परसेंट क्षेत्र में आपके मैदान का विस्तार पाया जाता है। 26 परसेंट, तैंतीस परसेंट, इकतालीस परसेंट, इक्यावन परसेंट। बताएं दूसरे का कौन सा होगा, सॉरी सातवें का राइट कौन सा होगा बताएं। तो हो जाएगा आपका इकतालीस परसेंट, सी नंबर। कमेंट में सभी का आंसर जरूर बताया करें। भारत में पहली बार जनगणना किसके कार्यकाल में संपन्न हुई, बताएं। भारत में पहली बार जनगणना किसके कार्यकाल में संपन्न हुई? Option A Lord Lytton, option दो बी है आपका लॉर्ड रिपन, ऑप्शन सी है आपके पास लॉर्ड मेयो और डी है आपका। बताएं आठवें का कौन सा सही होगा। तो आठवें का आपका हो जाएगा सी नंबर, लॉर्ड मेयो। ठीक है ना, पहली बार पहली बार जो आपकी जनगणना हुई थी तो लॉर्ड मेयो के, और कब हुई थी तो 1861 में हुई थी, ये ध्यान में रखिएगा। कब हुई थी? 1861 में पहली बार। और अगर मान लीजिए क्वेश्चन ऐसा पूछता है कि पहली बार नियमित जनगणना कब हुई थी तो 1872 में हुई थी। कब हुई थी? 1872 में नियमित। ठीक है, और किसके शासनकाल में हुई थी? लॉर्ड रिपन। लेकिन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, पहली जनगणना के बारे में पूछ रहा है, तो इसका हो जाएगा लॉर्ड मेयो। ठीक है ना, कब हुई थी तो 1861 में। अगर नियमित के बारे में पूछेगा तो लॉर्ड रिपन के शासनकाल में और 1872 में। ठीक है, जो जिस क्वेश्चन में थोड़ा सा बेसिक रहता है उससे संबंधित, तो साथ में उसको भी बता देता हूँ। चलें अगला, किस बंदरगाह को भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है? नौवां है, किस बंदरगाह को भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है? मुंबई, कांडला, कोलकाता, कोच्चि। बताएं। मुंबई, कांडला, कोलकाता, कोच्चि। बताएं कमेंट में। दो से तीन सेकंड आपको मैं समय इसीलिए दे देता हूं, उसी टाइम आपको बता देना है। तो नौवें का आपका राइट हो जाएगा ए, मुंबई। और अगर मान लीजिए ये भी ध्यान रखिएगा बंदरगाह से कि कौन सा बंदरगाह किस राज्य में, जैसे आपका मुंबई तो महाराष्ट्र में हो गया, कांडला आपका गुजरात में हो गया, कोलकाता आपका पश्चिम बंगाल में हो गया और कोच्चि आपका केरल में हो गया। तो राज्यों का नाम भी याद रखिएगा। चलिए थोड़ा सा कमेंट में बता दें एक क्वेश्चन का आंसर। एक क्वेश्चन का आंसर ये है कि सबसे पुराना बंदरगाह भारत का कौन है? बताएं कौन सा है सबसे पुराना बंदरगाह, थोड़ा सा बता दें कमेंट में इसका आंसर। अगला दसवां, जलियांवाला बाग कहाँ स्थित है? चंडीगढ़, अमृतसर, अंबाला, जालंधर। चार ऑप्शन हैं, बताएं दसवें का कौन सा होगा। तो दसवें का आपका हो जाएगा बी, अमृतसर। और जलियांवाला कांड कब हुआ था पता ही होगा आपको, उन्नीस सौ उन्नीस में। ठीक है, पूरी इसकी एक कहानी ही है, आपको अगर मौका मिले तो यूट्यूब, गूगल जहां मौका मिले तो एक बार अच्छे से पढ़ लें तो आपको समझ में आ जाएगा पूरा। तो उन्नीस सौ उन्नीस में और अमृतसर। चले अगला, भीमबेटका गुफा किस राज्य में स्थित है? भीमबेटका की गुफाएं किस राज्य में स्थित है बताएं। पहला है गुजरात, दूसरा है राजस्थान, तीसरा है आपका महाराष्ट्र और चौथा है आपका मध्य प्रदेश। बताएं कि चार में से कौन सा सही होगा। तो ग्यारहवें का आपका हो जाएगा राइट डी, मध्य प्रदेश। भीमबेटका की गुफाएं कहाँ हैं? मध्य प्रदेश। एक क्वेश्चन का और आप दे दें, बताएं मध्य प्रदेश की किस जिले में है, ये बता दें तो बहुत अच्छा होगा कमेंट में। थोड़ा सा ढूंढा करें, जिनको पता है तो डायरेक्ट कमेंट में बताएं, जिनको नहीं पता तो ढूंढें। मैं बता सकता हूं लेकिन इसलिए नहीं बता रहा हूं कि आप अगर थोड़ा सा उसके बारे में सर्च करेंगे, आप खोजेंगे थोड़ा सा, तो आपको ज़्यादा समय तक याद रहेगा। चले अगला देख लेते हैं। कार्य का मात्रक क्या है बताएं। A B C D, joule है, न्यूटन है, वाट है, डाइन है, बताएं कार्य का मात्रक क्या है। तो बारहवें का आपका राइट हो जाएगा ए, जूल। चलें अगला देख लेते हैं। कई बार एग्जाम में पूछा गया है, दस सौ चौबीस बाइट बराबर होता है, कंप्यूटर से क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, आर्मी के भी और पुलिस में भी और आपके एसएससी जीडी में भी और रेलवे में भी, अभी जो पिछले बार आई थी आरपीएफ की। बताएं दस सौ चौबीस बाइट बराबर होता है।
ए बी सी और डी, एक टी बी, एक जी बी, एक एम बी, एक के बी, बताएं कितना होता है। तेरहवें का आपका राइट हो जाएगा डी, एक के बी। चले अगला देख लेते हैं। अच्छा क्वेश्चन है, साइंस से बायो से है। नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? नवजात शिशुओं में, ठीक है ना। क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा, डायरेक्ट आप 206 मत लगा दीजिएगा, ठीक है ना। वो सामान्य इंसान की बता रहा हूँ, 206 किसमें होती है? सामान्य इंसान। थोड़ा सा क्वेश्चन पढ़ा करें, क्या पूछ रहा है, नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या कितनी होती है। अगर पूछता है इंसान में, मनुष्यों में कितनी होती, तब आप लगाते 206। बताएं 200, 206, 300, 350, ए बी सी और डी क्या होगा? तो आपके 14 का राइट हो जाएगा सी, लगभग 300 हड्डियां नवजात शिशु में होती हैं, ये ध्यान रखिएगा, कितनी? 300। और सामान्य इंसान में जब वयस्क हो जाता है तो कितनी होती है आपकी? 206। अगला, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? बताएं। आर्मी वाले तो बिल्कुल ये टेस्ट सीरीज जो चल रहा है और जो आर्मी की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल ये टेस्ट सीरीज ना छोड़ें। मैं आर्मी लेवल और पुलिस लेवल के ही क्वेश्चन सॉल्व कर, आपके इसमें शामिल करता हूं और साथ में जो आपके पुराने पेपर में आए हुए क्वेश्चन होते हैं उनको ज़रूर शामिल करता हूं। अगर आर्मी वाले बताएं, अगर आपको चाहिए पुराना पेपर सॉल्व करना हो तो बताएं, तो मैं पुराने पेपर भी सॉल्व करा दूंगा। बताएं मनुष्य के जीवन काल में कितने बार दो दांत विकसित होते, कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? 4, 12, 20, 28। बताएं 15 का राइट क्या होगा? तो 20 दांत, ठीक है, कितने दांत? 20 दांत। चलें, खो खो खेल में कितने खिलाड़ी एक टीम में होते हैं? खेल से भी क्वेश्चन है। खो खो खेल में कितने खिलाड़ी एक टीम में होते हैं? बताएं। ए बी सी डी, 11, 17, 12, 9, कौन सा होगा? स्कूल में आप जरूर खेले होंगे, बताएं। सोलहवें का राइट हो जाएगा आपका डी, 9। किसी अंत अगला देख लेते हैं, किसी अंतरराष्ट्रीय फुटबॉल मैच में सामान्य समय अवधि कितनी होती है? अच्छा क्वेश्चन है। किसी अंतरराष्ट्रीय मैच में सामान्य जो समय अवधि होती है तो कितनी होती है? देखिए जो फुटबॉल मैच आपका होता है सब और हॉकी सब में समय निश्चित होता है, तो पूछ रहा है कितनी समय होती है। 60 मिनट का होता है आपका गेम, 70 मिनट का होता है, 90 मिनट का होता है, या फिर 120 मिनट का होता है। कमेंट में बताएं कि सत्रहवें का राइट आंसर क्या होगा।
तो सत्रह का आपका हो जाएगा सी, नब्बे मिनट। सामान्य तौर पे कितने मिनट का होता है आपका जो फुटबॉल अंतर्राष्ट्रीय होता है, तो नब्बे मिनट का। जैसे क्रिकेट है आपका पचास ओवर बीस ओवर होता है ना, उसी प्रकार से हम जो फुटबॉल होता है तो टाइमिंग के हिसाब से चलती है। क्रिकेट आपको ओवर के हिसाब से चलता है, यहाँ टाइमिंग के हिसाब से। ओवर में भी लगभग फिक्स ही होते हैं कि आपका जैसे ट्वेंटी ट्वेंटी है तो कितने घंटे में समाप्त हो जाएगा। फिर आपने सुना होगा कि ज़्यादा लेट हुआ तो लेट फीस लग जाती है, सुनेंगे ना, तो इसलिए फुटबॉल में आपका समय फिक्स रहता है नब्बे मिनट का, वो भी अंतर्राष्ट्रीय में। चलें, सशस्त्र सेना दिवस, सशस्त्र सेना झंडा दिवस कब मनाया जाता है? विविध का क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। सात दिसंबर, आठ मार्च, आठ अप्रैल, दस दिसंबर। बताएं अठारहवें का राइट आंसर क्या होगा? तो ए हो जाएगा सात दिसंबर। उज्जैन का प्राचीन नाम क्या था? बताएं, ए, बी, सी और डी। दो सेकंड का समय दे रहा हूं, बताएं उज्जैन का प्राचीन नाम क्या था? तो आपका हो जाएगा उन्नीस का ए, अवंतिका, ये ध्यान रखिएगा। चलिए थोड़ा सा बता दें कि उज्जैन डिस्ट्रिक्ट है, जिला है, तो किस राज्य का है, ठीक है ना। आप अगर हिस्ट्री जब पढ़े होंगे तो जरूर आपको क्वेश्चन मिलता होगा अवंतिका के बारे में उज्जैन का। तो बताएं किस राज्य में उज्जैन स्थित है। जो मध्य प्रदेश वाले हैं तो पता ही होगा, चलिए मैं यही बता दिया, मध्य प्रदेश वाले पता होगा, यानी मध्य प्रदेश में है। चलिए इसके आंसर तो हम ही बता दिए। अगला है बीसवां, मोहनजोदाड़ो कहाँ स्थित है? हिस्ट्री का क्वेश्चन है। मोहनजोदाड़ो कहाँ स्थित है? फिल्म ही बन चुकी है मोहनजोदाड़ो के ऊपर। जो जो देखे हों तो कमेंट में बता दें भाई कौन था फिल्म हीरो। ये थोड़ा सा यहाँ मिस्टेक है, ध्यान रखिएगा, यहाँ पंजाब था, थोड़ा सा मिसप्रिंट है। तो पहला आपका पंजाब, सिंध, गुजरात, उत्तर प्रदेश। मोहनजोदाड़ो कहाँ स्थित है? तो बीस का आपका राइट हो जाएगा, हो जाएगा बी नंबर, सिंध प्रांत में, ठीक है। तो आज आपके टोटल बीस क्वेश्चन हुए हैं। अगर इसमें आप कुछ और परिवर्तन चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताएं। और अब कल रविवार है तो कल आपका टेस्ट सीरीज नहीं होगा, कल आप थोड़ा सा आराम करिए। इसके बाद सोमवार को अगला टेस्ट सीरीज मिलेगा। सोमवार से आपका मैं बता दिया हूँ, सोमवार से शनिवार ये टेस्ट सीरीज चलेगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर दें और टेस्ट सीरीज ज़रूर दें। इस समय अधिकतर लोगों की पढ़ाई बंद है, इसीलिए टेस्ट सीरीज शुरू किया गया है कि आप थोड़ा सा जब टेस्ट सीरीज देंगे तो देखिए आपके कितने सही हो रहे हैं। भले ही आप पहले पढ़ चुके हैं लेकिन टेस्ट देने पर ही पता चलता है कि सही कितने हो रहे हैं। तो आपके जितने सही हुए हैं तो आप कमेंट बॉक्स में बता दें। अगला टेस्ट सीरीज लेके सोमवार को मिलेंगे आठ।